नमस्कार पसुबालग भाईयो मैं लसे दसरे चोधरी नवबरस के आपके सबसे पहले हार्दिक सुबकाम नहीं मैं आज आपके लिए हैं बक्रियों में बेड़ों में तेज बुखार कासी निमोनिया जैसी कंडिशन हो जाए तो मैं कौन से इंजिक्सन का इस्तमाल करना चाह कि आपने सब्सक्राइब निए तो पहले जाएगे सब्सक्राइब के लिए बेल आइकन का बटन दबा लिए जिसे बहुत चेमाने वाली कोई वीडियो आप मिस्क ना कर सके धन्यवाद आज इस वीडियो के माद्यम से हम आपको यह बताने वाले हैं कि आपके बेड़वकर इमें तेज बुखार है तो हम सबसे बेले उसमें पेरसीटा मोल इंजिक्शन काम में लेंगे जो अमारे पास में अभी पढ़ा है मेलोक्सी केम पेरसीटा मोल इंजिक्शन एंटाकस कंपनी का दोस्तों कि इसकी बात करें तो यह मल्टी डोज वाइल है अभी मेरे पास और 1.5% BP है और इसकी root की भी बात करें साथ में तो इसको intramuscular काम में लेंगे यानि जो meloxicamperacetum हो लाएगा इसकी root की बात करें तो ये आपको intramuscular only काम में लेना है और इसके साथ में हम यदि आपके निमोनिय जैसी condition हो रखी है तो उसको बहुत तेज खासी है तो उसमें हम intramuscular injection काम में लेंगे ये MSD कंपनी का है दोस्तो इसकी वाइल आपको 15 ml में भी market में उपलब दो जाएगी 30 ml में भी उपलब दो जाएगी और 100 ml में भी उपलब दो जाएगी जैसी आप वाई लोग लेना चाते हैं वैसी आपको मिल जाएगी इसमें बात करें तो इसमें इंड्रोफ्लोक्सिन पाया जाता है 100 mg और वेल जी अमर्कों पाया जाता है 1.5 VV और इसके रूट की बात करें तो इसको सबसे बेस्ट रूट है इसके इसको इंटरमस्कुलर भी काम में ले सकते हैं सरगट भी काम में ले सकते हैं और सलो आईवी भी काम में ले सकते हैं यानि जो आईवी लेना है तो इसको सलो काम में लेना है दोस्तों अब इसके डोजगी बात कर लें तो बड़े लार्ज बेड़ बकरी है तो उसमें हम इसको 3-5 ml काम में लेंगे और ये एंटिवाइटिक हम 3 ml काम में लेंगे और लार्ज है जिसका बोडिबेट 100 kg प्लस है बेटबगरी का तो हम उसमें 5 mg, 3-5 mg काम में लेंगे छोटे वस हुआ है जो उनमें 1 ml और 1 ml इंड्रोफ्लोक्सिंग काम मिलेंगे रूट पताई दिया मैंने आपको यह प्रेग्नेंसी सेफ है दोनों बेड़ बक्री में आप लगा सकते हो निमोनिया कासी बुखार तीनों में आप इसे इंजिक्सन लगाने पर 100% उनका फ्यूर कम हो जाएगा निमो आपके पसू के जो बार-बार खांसी हो रही है वो भी रूख जाएगी पेड़ बक्री में वीडियो कैसा लगा लाइक करें कमेंट करें और सेयर करना ने भूलें धन्यवाद दोस्तों